Hello class 10th students, आपको याद ही है हमने Madam rides the bus chapter start कर लिया था। फर्स्ट पार्ट पूरा करने के बाद हम सेकंड पार्ट में यहाँ तक आ गए थे कि कंडक्टर जो है और वल्ली दोनों इस बात पर हंसने लगे थे क्योंकि कंडक्टर वल्ली की नकल उतार रहा था। उसके आगे देखिए, the conductor punched ticket and handed it to her. Conductor ने एक टिकट पंच किया और वल्ली के हाथ में दे दिया क्योंकि उसने कहा था कि अभी तक तुमने मुझे टिकट नहीं दिया है। Just sit back and make yourself comfortable. तो कंडक्टर ने वल्ली को कहा कि आराम से बैठो और कंफर्टेबल हो जाओ अपनी सीट पर बैठकर। Why should you stand when you have paid for a seat? तुम खड़ी क्यों हो जाती हो जब तुमने एक सीट टिकट का पैसा, एक सीट का पैसा दिया है? Because I want to, she answered standing up again. तो उसने जवाब दिया कि क्योंकि मैं चाहती हूँ, और फिर से खड़ी हो गई। But if you stand on the seat you may fall. तो कंडक्टर ने उसको कहा कि अगर सीट पर खड़ी हो जाओगी तो तुम गिर सकती हो। एंड हर्ट योर सेल्फ, और तुम्हें चोट भी लग सकती है। When the bus makes a sharp turn or hit a bump, जब बस अचानक मुड़ेगी या फिर किसी बम्प से टकरा जाएगी, है ना, कभी उबड़ खाबड़ कुछ सड़क होती है तो क्या होता है, बस में बहुत तेज जर्क होती है। तो कंडक्टर ने कहा कि इस तरह से जर्क होगी तो तुम गिर जाओगी। That's why we want you to sit down child, इसीलिए हम चाहते हैं कि तुम अपनी सीट पर बैठ जाओ। I am not a child I tell you, she said irritably. थोड़ी चिढ़कर उसने कहा कि मैं कोई बच्ची नहीं हूँ, मैं तुमको बता रही हूँ। I am eight years old, मैं आठ साल की हूँ। Of course of course, how stupid of me, eight years my. तो कंडक्टर ने कहा अरे हाँ जी ठीक है ठीक है, मैं भी कितना बेवकूफ़ हूँ, आठ साल, ओहो आठ साल की है, मतलब कि कितनी बड़ी है, कहने का अर्थ ये। जैसे हम मजाक में कहते हैं ना कि ओहो कितनी बड़ी है, उस तरह से कंडक्टर ने उसके साथ मजाक से कहा। बट the bus stopped, इसी बीच क्या है, बस रुक गई। Some new passenger got on, और कुछ नए पैसेंजर उसके ऊपर चढ़ गए। And the conductor got busy for a time, और जो नए पैसेंजर बस के अंदर आए थे, कंडक्टर उसके साथ बिजी हो गया क्योंकि वो टिकट वगैरह देने लगा उनको। Afraid of losing her seat, Valli finally sat down. Valli डर गई कि इतने पैसेंजर आए हैं, कहीं उसकी सीट पर कोई बैठ ना जाए, इसलिए वो अपनी सीट पर बैठ गई। An elderly woman came and sat beside her. एक बुजुर्ग महिला आई और वल्ली के बगल में बैठ गई। Are you all alone dear, she asked Valli as the bus started again. उसने uh, वल्ली से पूछा कि क्या बच्चे तुम क्या अकेले हो?
और ये बात उसने वली से तब पूछी जब बस दोबारा चलनी शुरू हो गई थी। Valli found the woman absolutely repulsive. Valli को वो महिला बिल्कुल ही पसंद नहीं आई। Such a big hole she had in her ear lobes, कान में बड़े बड़े छेद थे। And such a ugly earring in them, और कितनी बेकार सी ईयरिंग उसने कान में पहन रखी, बदसूरत जो कहते हैं, बदसूरत ईयरिंग उसने कान में पहन रखी थी। And she could smell the betel betel nut the women were chewing, और उसके साथ ही साथ वो महिला जो थी वो पान चबा रही थी तो उसकी महक वल्ली को लग रही थी। See the betel see the betel juice that was threatening to spill over her lips at any moment, और किसी भी समय ऐसा लग रहा देखकर कि बीटल जूस जो है कभी भी उसके होठों से बाहर निकल आएगा। ओह, who should be sociable with such a person, ऐसे व्यक्ति के साथ कौन इतना सोशिएबल होकर बातचीत कर सकता है। Yes, I am travelling alone, she answered curtly, and I have got a ticket too. तो उसने थोड़ा सा इरिटेशन दिखाते हुए उस महिला से कहा कि हाँ, मैं अकेली ही जा रही हूँ और मैंने टिकट खरीद लिया है। Yes, she is on her way to town, said the conductor with a thirty paisa ticket. इस बीच कंडक्टर आपको पता ही है बहुत ही मजाकिया किस्म का था, वो बीच में टपक पड़ा और उसने कहा कि हाँ, वो शहर जा रही है और तीस पैसे का टिकट भी लिया है। Oh, why don't you mind your own business, said Valli, but she laughed all the same and the conductor laughed too. और तब वल्ली ने कंडक्टर को कहा, तुम अपना काम क्यों नहीं करते, अपने काम, अपना काम करो। और उसके बाद हंसने लगी और कंडक्टर भी उसके साथ साथ हंसने लगा। But the old woman went on with her drivel, लेकिन वो महिला जो है अपनी बेवकूफ़ी भरे सवाल जो है वल्ली की तरफ फेंकती रही, यानी वो बार बार वल्ली को कुछ ना कुछ बोलती रही। Is it proper for such a young person to travel alone? देखिए, एक सही लगता है एक ऐसी छोटी सी लड़की को अकेले यात्रा करने में? Do you know know exactly where where you are going in the town? तुमको पता है शहर में तुम कहाँ जा रही हो? What is the street, कौन सी सड़क पे जा रही हो? जैसे आपको पता ही होता है ना, सड़क का नाम होता है या सड़क के नंबर भी होते हैं, है ना? तो कौन सी सड़क पे जा रही हो तुम्हें पता भी है? And what is the house number, कौन से घर में जा रही हो ये भी पता है तुमको? मतलब हाउस नंबर होता है ना, कई बार हर सड़क पे कुछ हाउस नंबर रहते हैं जिससे आप पता चल जाता है आपका कि हाँ ये ये घर है किसी का। तो वो बोलती है तुमको हाउस नंबर मालूम है? You need not bother me, uh, bother about me. I can take care of myself, Valli said, turning her face toward the window and staring out. तो वल्ली ने उनको कहा कि आपको मेरी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, आ, मैं आ, अपनी चिंता खुद कर सकती हूँ। और उसके बाद उसने अपना चेहरा घुमा लिया और विंडो विंडो की से बाहर देखने लग गई।
अब देखिए हम थर्ड पार्ट देखते हैं। Her first journey what a careful painstaking elaborate plan she had had to make for it. ये इसकी पहली यात्रा थी। कितना ध्यान से, कितनी परेशानियाँ उठाकर उसने इसका प्लान बनाया था। She had thriftily saved whatever stray stray coins came her way. बड़े ही uh, ध्यान से उसने क्या किया था, जो भी पैसे उसके हाथ आते थे उसे वो बचा कर रखती थी। Resisting every temptation to buy peppermint, toys, balloon and the like. और हर बार क्या होता था, उसे अपने लालच को बचा ये करके दबा के रखना पड़ता था कि कभी पैसा हाथ में है लेकिन ना वो पेपरमिंट खरीद सकती थी, ना टॉयज़ खरीद सकती थी, ना ही बैलून खरीद सकती थी, ना ही इसी तरह की कोई दूसरी चीज़ खरीदती थी, क्योंकि उसे पैसा बचाना था और अपने लालच को दबा कर रखना था। And finally she had saved total of sixty paisa और आखिरकार उसने टोटल साठ पैसे जोड़ लिए। How difficult it has been, ये कितना डिफ़िकल्ट था। Particularly that day at the village fair, ख़ास तौर पे उस दिन जिस दिन गांव में मेला लगता था। But she had resolutely stifled strong desire to ride the merry go round even though she had the money. और देखो हाथ में पैसा था, इसके बावजूद भी उसे अपने इस इच्छा को कंट्रोल करके रखना पड़ता था कि सामने में मेरी गो राउंड है जो गोल चक्कर घुमाते घूमते घुमाते हैं, वो सामने में है, हाथ में पैसा भी है, लेकिन वो उस पर नहीं चढ़ सकती क्योंकि पैसा खर्च हो जाएगा। After she had enough money saved, जब उसने का अपना ज़रूरत का पैसा जमा कर लिया, her next problem was how to slip out of the house without her mother's knowledge. दूसरी प्रॉब्लम ये थी कि माँ की जानकारी के बिना कैसे घर से बाहर निकल निकले। But she managed this without too much difficulty. लेकिन इस चीज़ को उसने बड़ी आसानी से मैनेज कर लिया। Every day after lunch her mother would nap from about one to four or so. हर हर दिन लंच के बाद उसकी माँ जो थी एक झपकी लेती थी एक से चार बजे के बीच में। And Valli always used these hours for her excursion as she stood looking from the doorway of her house और sometime even ventured out into the village. Today these uh, these same hours uh, could be used for her first excursion outside the village. और इसी समय को जब माँ सोई रहती थी उसी समय को वल्ली जो है अपनी एक्सकर्सन यानी बाहर घूमने का या अपनी जो दरवाजे पर खड़े होने का टाइम जो होता था वो यही होता था जब माँ सोई रहती थी। या फिर कभी कभी क्या होता था, मौका देखकर वो गांव में के गांव में भी घूम आती थी। और आज इसी समय को वो अपने एक्सकर्सन यानी जो यात्रा उसकी शहर की होने वाली है, गाँव से बाहर, वहाँ उस यात्रा में यही समय, इसी समय को वो यूज़ करेंगी। The bus rolled on now cutting across a bare landscape. Bus आगे चल रही थी और एक खुला खुली जगह आ गई थी। Now rushing through a tiny hamlet फिर एक छोटे से गाँव के बगल से गुजरी और past an odd way wayside shop और आपको पता है सड़क के किनारे दुकानें होती हैं तो एक बस जो है दुकानों के बगल से गुजरी। Some time the bus seemed on the point of gobbling up another vehicle that was coming toward them or a pedestrian crossing the road. कभी कभी तो ऐसा लगता था जैसे सामने से जो गाड़ी आ रही है ना, उसकी बस जो है उस गाड़ी को निगलने वाली है। हमें भी ऐसा ही प्रतीत होता है ना कि सामने वाली गाड़ी जो है वो टकरा जाएगी बिल्कुल, है ना। लेकिन फिर क्या होता है, या फिर कोई यात्री चल रहा होता है, सड़क क्रॉस कर रहा होता है, तो लगता है जैसे कि वो बस के नीचे ही आ जाएगा। But lo somehow it passed on smoothly, लेकिन सब कुछ बड़े ही स्मूथ तरीके से चल रहा था। Leaving all obstacle safely behind, सारी अड़चनें पीछे रह गई थीं। Trees came running toward them but then stopped as the bus reached them. और पेड़ भी ऐसे लग रहे लगते थे जैसे भागते हुए आ रहे हो, और जैसे ही बस उनके करीब पहुँचती तो लगता वो रुक गए। And simply stood there helpless for a moment by the side of the road before rushing away in the other direction. और फिर जब तक बस रुकी रहती तो वो बिल्कुल ही असहाय की तरह वहीं पर खड़े रहते, लेकिन बस जैसे ही आगे बढ़ती तो वो पेड़ भी पीछे की तरफ भागने लगते थे। Suddenly Valli clapped her hand with a glee. अचानक वल्ली तालियाँ बजाकर खुशी से तालियाँ बजाती हुई बहुत खुशी जाहिर करने लगी। Young cow tall sorry young cow tail high in the air was running very fast right in the middle of the road, right in front of the bus. उसने देखा, ताली क्यों बजाया उसने खुशी के मारे, इसलिए कि उसने देखा एक गाय है वो अपनी पूंछ उठाकर हवा में बहुत तेज़ी से बस के ठीक सामने दौड़ रही है, सड़क के ठीक बीचों बीच। The bus slowed to the crawl. अब गाय दौड़ रही थी सड़क पर तो बस जो है वो थोड़ी धीमी हो गई, रेंगने लग गई धीरे होकर। The driver sounded his horn loudly again and again. Driver ज़ोर ज़ोर से हॉर्न बजाने लगा बार बार ताकि गाय सड़क से हट जाए। But the more he honked the more frightened the animal became and faster it galloped, always right in front of the bus. और जितना वो हॉर्न बजाता ज़ोर ज़ोर से उतनी ही ज़ोर से गाय डर जाती और फिर बीच सड़क पर वो और तेज़ी से भागती बस के ठीक सामने में। वो आपकी बुक में पिक्चर भी बनी हुई है कि किस तरह से गाय जो है सड़क पर भाग रही थी।
Somehow this was very funny to Valli और गाय का इस तरह से बीच सड़क पर भागना वली के लिए बहुत ही मज़ेदार लग रहा था। She laughed and laughed until her until there was tears in her eyes और वो हंसती रही हंसती रही और जब तक हंस, तब तक हंसती रही जब तक उसकी आँखों में आँसू नहीं आ गए। आपको पता ही है कि अक्सर क्या होता है, जब हम बहुत हंसते हैं तो आँखों में आँसू आ जाते हैं। Hey lady haven't you laughed enough called the conductor तो कंडक्टर ने कहा कि क्यों भाई इतना, आज तो तुमने बहुत हंस लिया। Better save some for tomorrow थोड़ी हँसी कल के लिए बचाकर भी रख लो। At last the cow moved off the road आखिरकार गाय जो है वो सड़क के किनारे चली गई। And soon the bus came to a rail rail road crossing और जल्दी ही बस जो है वो एक ऐसी क्रॉसिंग पे पहुँच गई जो सड़क के बीच में रेल की क्रॉसिंग थी, है ना? A speck of a train could be seen in the distance growing bigger and bigger as it grew near और तभी क्या हुआ, थोड़ा सा झलक ट्रेन की बहुत दूर में दिखाई दे रही थी। फिर जैसे जैसे ट्रेन नज़दीक आने लगी, वो और बड़ी और और बड़ी दिखने लगी। Then it rushed past the crossing gate with a tremendous roar and rattle shaking the bus फिर बहुत तेज़ जो ये होता है ना वाइब्रेशन होता है बहुत तेज़, वैसी तेज़ वाइब्रेशन के साथ वो जो गेट, जो क्रॉसिंग गेट होती है, रेल रेल क्रॉसिंग की गेट, उसके बगल से गुजरी और बहुत ज़ोर से जैसे सब कुछ हिलने लगा था और बस भी हिलने लगी। Then the bus went on फिर बस आगे बढ़ी पास्ट द ट्रेन स्टेशन फिर रेलवे स्टेशन के बगल से गुजरी। From there it travel a busy well laid out shopping street and turning entered a wide thoroughfare उसके बाद एक बहुत ही व्यस्त सड़क से गुजरी जहाँ पर बहुत सारी चीज़, सामान का जो होता है ना शॉप, शॉपिंग स्ट्रीट, वो सड़क था जहाँ पर बहुत सारे सामान वगैरह बिकते हैं और फिर वहाँ से एक लंबी चौड़ी जगह पर पहुँच गई। Such a big bright looking shop Valli ने तो पहली बार देखा था तो उसे बड़ा ताज्जुब लग रहा था, इतनी बड़ी बड़ी शॉप हैं और बहुत ही चमकीली, है ना with glittering display of clothes खूब चमकदार तरीके से कपड़ों को शो शोकेस में रखा गया था। अदर मर्चेंडाइज और भी दूसरी बिकने के सामान रखे हुए थे। सच अ बिग क्राउड और वहाँ भीड़ भी बहुत थी। स्ट्रक डम विद वंडर ये सब देखकर वो उसकी आँखें खुली की खुली रह गई ताज्जुब में। वली गेप्ड एट एवरीथिंग और वो बड़े ही आश्चर्य से सभी चीज़ों को देख रही थी। Then the bus stopped and everyone got off except Valli फिर बस रुक गई और सब बस से उतर गए वली को छोड़कर। Hey lady said the conductor aren't you ready to get off this is as far as your thirty paisa take you तो कंडक्टर ने उसे कहा कि अरे लेडी क्या तुम नहीं उतरोगी बस से? बस तीस पैसे में हम इतनी ही दूर लाते हैं। No Valli said I am going back on the same bus. She took another thirty paisa from her pocket and handed the coin to the conductor. उसने कहा, नहीं, मैं इसी बस से वापस जाऊंगी। और उसने पॉकेट से तीस पैसा निकाला और कंडक्टर को दे दिया। Why is something the matter? क्यों, कोई बात है क्या? No nothing nothing the matter. I just felt like having bus ride that's all. नहीं नहीं, कोई बात नहीं है, मेरी इच्छा थी कि मैं एक बार बस राइड करूं, बस और कुछ नहीं। Don't you want to have a look at the sight now that you are here? तो उसने कहा कि भाई यहाँ पर की चीज़ें तुम देख लो जब तुम आ ही गई हो यहाँ पर तो। All my by myself, oh I I would be afraid, I would be much too afraid. तो उसने कहा कि मैं अपने आप चली जाऊँ, नहीं मुझे तो बहुत डर लगेगा। Greatly amused by the girl's way of speaking, उसकी बातों से बड़ा मंत्रमुग्ध हो गया था कंडक्टर। उसने कहा, but you weren't afraid to come in the bus, लेकिन बस में आने में तो तुमको बिल्कुल डर नहीं लगा। Nothing to be afraid about that, she answered. तो उसने कहा कि नहीं, इसमें डरने की तो कोई बात नहीं थी। Well then, why not go to that stall over there and have something to drink? Nothing to be afraid of about, uh, about that either. तो कंडक्टर ने कहा कि तो ठीक है, फिर सामने के स्टॉल में जाकर कुछ ड्रिंक वगैरह ले लो, इसमें भी डरने की कोई बात नहीं है। ओह no, I couldn't do that. नहीं नहीं, मैं ये नहीं कर सकती। Well then let me bring you a cold drink. मतलब कोई बात नहीं है, मैं ले आता हूँ तुम्हारे लिए cold drink. No I don't have enough money. तो उसने कहा नहीं, मेरे पास पैसा नहीं है। Just give me my ticket, that's all. बस मेरा टिकट आप दे दो और कुछ नहीं। It will be it will be my treat, not cost you anything. बोले नहीं नहीं, मेरी तरफ से ट्रीट है तुमको, मैं तुमको कोई पैसा नहीं देना होगा। No no, she said firmly, please no. कहा नहीं नहीं नहीं, बहुत ही इससे दृढ़ता से उसने कहा कि नहीं प्लीज़ नहीं, मुझे नहीं चाहिए। The conductor shrugged, conductor ने अपने कंधे उचकाए। Then waited until it was time for the bus to begin the return journey uh, again. There weren't much many passenger. और फिर उस समय का इंतज़ार करते रहे जब बस की रिटर्न जर्नी शुरू होने वाली थी। उस समय भी बस में ज़्यादा पैसेंजर नहीं थे। So in the next class we will do fourth part. आप वीडियो को ध्यान से देखिए और इसे लाइक और सब्सक्राइब भी करिए और शेयर भी कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इसे देख सकें। Thank you very much.